राशियों का हमारे जीवन में बहुत ही महत्व होता है। राशि के अनुसार व्यक्ति के स्वभाव और भविष्य से जुड़ी हुई कई सारी जानकारियों को प्राप्त कर सकता है। ग्रह गोचर और नक्षत्र की चाल का असर राशियों पर कुछ न कुछ जरूर पड़ता है। ग्रहों की चाल हमेशा बदलती रहती है, इसलिए हमारे दैनिक जीवन में घट रही घटनाएं भी हमेशा एक समान नहीं होती हैं। अगर आप पता लगाना चाहें कि आपकी राशि क्या है और आपकी संगत राशियां कौन-कौन सी हैं, तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। यहाँ आप राशि ज्योतिष, राशि संगतता और राशि की तिथियों के बारे में सभी जानकारी को प्राप्त कर पाएंगे। हम आपको बता दें कि कुल 12 ज्योतिष राशियां होती हैं और प्रत्येक राशि की अपनी ताकत और कमजोरियां, अपने खुद के विशिष्ट गुण, इच्छा और जीवन तथा लोगों के प्रति रवैया होता है। आकाश की छवियों या जन्म के समय ग्रहों की स्थिति के विश्लेषण के आधार पर ज्योतिष हमें एक व्यक्ति की बुनियादी विशेषताओं, प्राथमिकताओं, कमियों और भय की एक झलक दे सकता है। अगर हम राशियों की बुनियादी विशेषताओं को जान लें तो हम वास्तव में लोगों को बहुत ही बेहतर तरीके से जान सकते हैं। व्यक्ति की 12 राशियों में से हर एक विशिष्ट राशि तत्व के अंतर्गत आती हैं। 4 राशि चक्र तत्व हैं: वायु, अग्नि, पृथ्वी और जल, और उनमें से हर एक हमारे भीतर कार्यरत एक अनिवार्य प्रकार की ऊर्जा का प्रतिनिधित्व करते हैं। ज्योतिष का लक्ष्य हमें सकारात्मक पहलुओं पर इन ऊर्जा का ध्यान केंद्रित करना और हमारे सकारात्मक गुणों की एक बेहतर समझ पाने और नकारात्मकता से निपटने में मदद करना है। हम सभी में ये 4 तत्व मौजूद हैं और वो ज्योतिषी राशियों के जुड़े 4 विलक्षण व्यक्तित्व प्रकारों का वर्णन करते हैं। ये 4 राशि चक्र तत्व बुनियादी चरित्र गुणों, भावनाओं, व्यवहार और सोच पर गहरा असर डालते हैं। व्यक्ति के जीवन में राशियों का बहुत बड़ा महत्व माना गया है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुल 12 राशियां बताई गई हैं और इन सभी राशियों का अपने आप में अलग ही महत्व होता है। अगर ग्रह नक्षत्रों में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन होता है तो इन सभी राशियों पर इसका प्रभाव जरूर पड़ता है। किसी राशि पर इसका प्रभाव अच्छा पड़ता है तो किसी राशि पर इसका प्रभाव बुरा भी पड़ता है। व्यक्ति के जीवन में उतार चढ़ाव बना ही रहता है। समय के साथ साथ व्यक्तियों की राशियों में भी परिवर्तन होते रहते हैं। हम आपको बता दें कि इस दुनिया में हर कोई यही चाहता है कि वो और उसका परिवार हमेशा खुश रहे, साथ ही वो अपने परिवार को हर तरह की सुख सुविधा को भी प्रदान कर सके।
आजकल की ज़िंदगी में हर कोई तो यही चाहता है कि उसका परिवार खुश रहे और उसे कोई भी चीज़ की समस्या ना हो, जिसके लिए वो पैसे कमाने में दिन रात लगा रहता है। इतना ही नहीं, हर कोई अपने परिवार की खुशी के लिए काफ़ी कुछ करता है, लेकिन फिर भी कई बार ऐसा होता है कि लोग काफ़ी मेहनत करते भी हैं, लेकिन फिर भी उन्हें उनका फल नहीं मिल पाता है। फिर व्यक्ति इस बात से परेशान रहता है कि आखिर उससे ऐसी क्या गलती हो गई जो कि उसके साथ ऐसा हो रहा है। इतना ही नहीं, कई बार ये भी देखा गया है कि लोग इस बात से इतना परेशान हो जाते हैं कि हताश हो जाते हैं। लेकिन ज्योतिष शास्त्र की बात करें तो उसमें बताया गया है कि लोगों के जीवन में जो भी परेशानी आती हैं वो सब उसके ग्रहों की चाल हो सकती है और इसका सीधा असर आपके परिवार पर भी पड़ता है। हम आपको बता दें कि इस दुनिया में हर कोई व्यक्ति अपने आने वाले समय के बारे में जानने के लिए उत्सुक रहता है। वो जानना चाहता है कि उसके लिए आने वाला समय कैसा रहेगा, उसके आने वाले समय में सफलता प्राप्त होगी या फिर नहीं। इसी प्रकार से बहुत से सवाल उसके मन में रहते हैं। आमतौर पर हर व्यक्ति नए साल और नए महीने को लेकर काफ़ी उत्सुक होता है कि उनका आने वाला साल, नया आने वाला महीना कैसा गुजरेगा। हम आपको बता दें कि इस संसार में हर व्यक्ति चाहता है कि उसका जीवन बहुत ही खुशहाली पूर्वक व्यतीत हो सके, उसके जीवन में आने वाली सभी परेशानियों का नाश हो, जिसके लिए वो भगवान की पूजा आराधना करता रहता है, जिससे उनकी कृपा प्राप्त हो सके और सभी कष्ट दूर हो सके। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कई सालों के बाद माता kaali प्रसन्न हो रही हैं, जिसकी वजह से ऐसी 5 राशियां हैं जिनको बड़ी खुशखबरी मिल सकती है और उनके जीवन में आने वाली तमाम परेशानियां भी दूर होंगी। माता kaali की कृपा से इनके जीवन में खुशियों का आगमन होगा। आज हम आपको इस खबर के माध्यम से उन्हीं 5 राशियों के व्यक्तियों के बारे में बताने वाले हैं। तो चलिए बताते हैं आपको उन राशियों के बारे में। पहला, मेष राशि। मेष राशि वाले व्यक्तियों के ऊपर कई सालों के बाद माता kaali की कृपा दृष्टि सबसे अधिक रहेगी, जिसकी वजह से इनके जीवन में आने वाली सभी परेशानियां दूर होंगी। कोशिश करें कि आपके द्वारा किए गए कार्य समाज के लोगों के लिए हितकारी हो।
खुद से पहले दूसरों का भला करने की आदत आपको सफलता की ओर ले जाएगी। माता काली का स्मरण करने से आपके जीवन में आने वाली सभी परेशानियां और समस्याएं भी दूर होंगी। जो व्यक्ति व्यापारी हैं उनको व्यापार में भारी धन लाभ प्राप्त होने की संभावना है। आपके द्वारा की गई यात्रा से आपको लाभ प्राप्त होगा। दूसरा, सिंह राशि। सिंह राशि वाले व्यक्तियों के ऊपर माता काली की विशेष कृपा बनी रहेगी, जिसकी वजह से ये अपने जीवन में तेजी से सफलता को प्राप्त करेंगे। घर परिवार में खुशहाली का वातावरण बना रहेगा। जीवन साथी का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। माता काली की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनेगी। नौकरी पेशा वाले व्यक्तियों को पदोन्नति होने की संभावना बन रही है। इसके साथ ही ट्रांसफर भी हो सकता है। माता काली की आराधना करने से जीवन की सभी परेशानियां दूर होंगी। वाहन चलाते समय आपको सावधान रहने की जरूरत है। तीसरा, कन्या राशि। कन्या राशि वाले व्यक्तियों के ऊपर कई सालों के बाद माता काली की कृपा बनी रहेगी। आपके द्वारा की गई कोशिशों का परिणाम आपको प्राप्त होने वाला है। अगर आप कोई नया कार्य शुरू करने का विचार बना रहे हैं तो इस समय शुरुआत कर सकते हैं। आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। माता काली की कृपा से आपके जीवन में आने वाली तमाम बुरी शक्तियां दूर भागेंगी। माता पिता का पूरा सहयोग प्राप्त होगा और दाम्पत्य जीवन भी सुखमय रहेगा। चौथा, मकर राशि। मकर राशि वाले व्यक्तियों के ऊपर माता काली की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेगी, जो इनके लिए काफी लाभदायक सिद्ध होने वाला है। आप अपने जीवन में तेजी से प्रगति करेंगे। संतान की ओर से आपको कोई खुशखबरी प्राप्त हो सकती है, जिसकी वजह से आपका मन प्रसन्न होगा। आपको सफलता के बहुत से नए अवसर प्राप्त होंगे। आप इन अवसरों का लाभ उठाएं। आपकी सेहत बिगड़ने की संभावना बन रही है, इसलिए आप अपने सेहत के प्रति सचेत रहें। पांचवा, मीन राशि। मीन राशि वाले व्यक्तियों के ऊपर माता काली की कृपा दृष्टि बनी हुई है, जिसकी वजह से इनके जीवन में बहुत से नए परिवर्तन आएंगे। अगर आप माता काली का नाम लेकर कोई व्यापार शुरू करते हैं तो उसमें आपको लाभ जरूर प्राप्त होगा। व्यापार के क्षेत्र में सफलता प्राप्त करने के लिए आप अपने परिवार और मित्रों की सहायता ले सकते हैं। आप कोशिश करेंगे तो बड़ी से बड़ी मुश्किलों को भी आसानी से पार कर लेंगे। माता काली की कृपा दृष्टि से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनेगी और आपके सभी कष्ट भी दूर होंगे।